हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ गेहूं के आटे से बना हुआ बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो झटपट बनकर तैयार होगा, बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होगा ये, और जिसे भी खिलाएंगे वो बस आपकी तारीफ़ ही करता रह जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गेहूं का आटा। ये एक कटोरी भर करके मैंने गेहूं का आटा लिया है और यहाँ पर एक चौथाई कटोरी मैंने सूजी ली है, बारीक वाली सूजी ली है, जिससे हमारा नाश्ता जो है क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। और इसके बाद मैंने एक प्याज कट करके लिया है, ये बारीक कट करके लेना है, ये भी हम इसमें डाल देते हैं। यहाँ पर एक टमाटर को भी मैंने बारीक कट करके लिया है और यहाँ पर दो हरी मिर्च को मैंने इस तरह से बारीक बारीक कट करके डाल दिया है। और यहाँ पर हम एक इंच अदरक के टुकड़े को इस तरह से ग्राइंड करके डाल देते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर शिमला मिर्च डालते हैं। ये मैंने आधा शिमला मिर्च को बारीक कट करके लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। यहाँ पर नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा, मैंने एक चम्मच डाला है और एक चम्मच यहाँ पर मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। और इसके बाद यहाँ पर हम बाकी के मसाले ऐड करते हैं। ये मैंने आधा चम्मच हल्दी का लिया है और यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ चिली फ्लेक्स लेंगे, आधा चम्मच के करीब, ये भी इसमें डाल देते हैं। और ये एक चम्मच मैंने भर करके चाट मसाला लिया है, इससे जो हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और ये एक चम्मच भर करके मैंने जीरा लिया है, ये साबुत जीरा है, इससे भी नाश्ते में बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। और इसके बाद यहाँ थोड़ी सी कसूरी मेथी डाली है और ये मैंने आधा कटोरी भर करके जो है दही लिया है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, ये फ्रेश दही है। दही से हमारा जो नाश्ता है अच्छे से फूला फूला बनेगा और इसमें बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी करके ही इसमें ऐड करेंगे और इसका हमें एक अच्छा सा घोल तैयार करना है। जिस तरह हम पकोड़े बनाते हैं उसी तरह का घोल तैयार करके रखना है। अब ये देखिए घोल जो हमारा अच्छे से घुल चुका, इसको हम 10 मिनट के लिए ढक करके छोड़ देते हैं। दस मिनट बाद हम हमारे आटे को चेक करते देखिए जो आटा है अच्छे से फूल चुका है, सूजी भी इसमें अच्छे से फूल चुकी है। अब जो हमारा बैटर है अच्छे से तैयार हो गया है, इसको हम तलने के लिए चलते हैं। यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए तेल को गर्म करिएगा और ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हमारा तेल जो है मीडियम ही गर्म होना चाहिए। और इस तरह से हम बैटर को डाल देते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना। इस तरह से चम्मच की सहायता से हमें इसको डालना है, ये अपने आप ही फैल जाएगा। और जैसे ये एक साइड से अच्छे से पक जाएगा इसको हमें तभी चेंज करना है। और ये इस तरह से ऊपर थोड़ा-थोड़ा करके तेल डाल दीजिए, जिससे ये हमारे नाश्ता अच्छे से फूल जाएगा। देखिए फूल रहा है ना अच्छे से। अब इसको हम दूसरी साइड चेंज कर देते हैं और इस तरह से पलट पलट के हमें इसे अच्छे से पका लेना है। एक बार के नाश्ते को पकने में यहाँ पर दो से तीन मिनट लगते हैं और ये अच्छे से क्रंची और एकदम से फूला फूला नाश्ता बनकर तैयार है। जिसे भी खिलाएंगे वो बहुत ही पसंद करेगा। अगर आप इसमें दही नहीं डालना चाहते उसकी जगह पर आप इसमें सोडा भी डाल सकते हैं, जिससे कि हमारा नाश्ता और भी अच्छा फूला फूला बनेगा। यहाँ पर मैंने सिर्फ दही ही ऐड किया था।
आप चाहे तो इसमें सोडा डाल लीजिए और इस तरह से हम इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है जो निकाल लेंगे और ये सारे नाश्ते हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरह से बनाइए, खाइए और उसके बाद शेयर कीजिए मेरे साथ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ एक। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ही करता रहेगा। बाय।